तो दोस्तो आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ important question डिसकस करेंगे नेशनल पार्क के उपर तो आप सब को पता हिए 2021 में अभी current time में इंडिया के अंदर 104 वर हंड़ेट 4 नेशनल पार्क हैं तो 104 question ही आज हम अपनी इस वीडियो में discuss करेंगे नेशनल पार्क जितने भी रहेंगे इंडिया में वो सबी आज हम इस वीडियो में cover करेंगे नेशनल पार्क से related इस वीडियो के अलावा आपको कहीं से भी question नहीं पूछा जाएगा क्योंकि सारे नेशनल पार्क हमने इस वीडियो में आपको provide कराए हैं तो अगर आपको कुद्रमुक नेशनल पार्क जो है ये इंडिया की कौनसी स्टेट में located है तो हमारा answer हो जाएगा करनाट का तो करनाट का जो स्टेट रहेगी वहाँ पे located है कुद्रमुक नेशनल पार्क ये जो रहेगा ये एक revision वीडियो रहेगी तो हम direct question answer जो है वो इस वीडियो में discuss करे अगला question देखते है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इंडिया की कौनसी स्टेट में है तो हमारा answer हो जाएगा उत्राखंड उत्राखंड जो स्टेट है वहाँ पे located है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो इंदरा गांधी नेशनल पार्क या फिर अनामलाई नेशनल पार्क जो है इंडिया का ये कहां पे located है तो हमारा answer हो जाएगा तमिल नाडू तो तमिल नाडू जो स्टेट र पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया राजाजी नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा answer हो जाएगा उत्राखंड तो उत्राखंड जो स्टेट है वही पे लोकेटेड राजाजी नेशनल पार्क बक्सा टाइगर रिजर्व इस लोकेटेड इन विच स्टे बंदीपूर नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया बंदीपूर नेशनल पार्क कहां पे लोकेटेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा करनाटका करनाटका जो स्टेट है वहीं पे लोकेटेड है बंदीपूर नेशनल पार्क भी अब दोस्तों अगले question पर बढ़ने से पहले हम आपको बता देते है 2000 questions की एक ebook हमने launch करी है जो की सिरफ आपको 99 रुपीज में मिल रही है इस पर आपको 67% off provide कराया जा रहा है ये important इसलिए रहेगी क्योंकि हर shift में जाधा तर 7-8 question आपको इस ebook से मिलते हैं इसमें जो होगा 500 science के questions है 500 static gk के questions है 500 current affair रहेगा 2020 का और 500 basic general knowledge के questions है तो ये 2000 questions आपको इसी बुक में मिल रहे हैं link आपको description में मिल जाएगा आप description में जाके इसको buy कर सकते हैं अगर आपको कुछ issue होता है तो ये हमारी email id रहेगी आप इस पर डिरेक्ट mail कर सकते हैं अगला question देखते हैं एंडिया वालीा वजावर नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो वेली वजावर नेशनल पार्क कहा है तो हमारा answer हो जाएगा उत्रकंड उत्रकंड जो स्टेट है वहीं पे लोकेटेड है वैली ओफ फ्लोवर्स नेशनल पार्क भी सरिस्का नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया सरिस्का नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा वैस्ट बेंगाल वैस्ट बेंगाल स्टेट में ही रहेगा जल्दापरा नेशनल पार्क आप इनको ऐसे भी डेसम पढ़ रहे हैं ऐसे भी याद कर सकते हैं या फिर आप स्टेट भाइस भी इनको नोट कर सकते हैं उस तरीके से भी आपको याद हो सकते हैं बाकि अगर आप वीडियो को दो-तिन बार देखेंगे तो आपको अच्छी तरीके से सारे नेशनल पार्क जो होंगे ये तैयार हो जाएंगे. अगला कोशन देखते हैं, चंदोली नेशनल पार्क is located in which state of India? चंदोली नेशनल पार्क इंडिया की कौन सी स्टेट में है तो हमा गांधी नागर होल पूछा जाए आपसे, तो आपका अंसर क्या होगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा करनाट का, तो नागर होल वाला जो नेशनल पार्क है वो located है करनाट का इस्टेट में. अब आपका जो option होगा उसके हिसाब से आपका अंसर होता है, तो अगर आपको हो हम आगे डिसकस करेंगे. नंदादेवी नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया, तो नंदादेवी नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्राकंड, उत्राकंड जो इस्टेट है वहीं पे located है नंदादेवी नेशनल पार्क. गल्फ औफ मनार मरीन नेशनल इस लोकेटिड in which state of India तो Gulf of Monarch जो Marine National Park है यह कहाँ पर located है तो हमारा answer हो जाएगा तमिलनादू तमिलनादू जो स्टेट है वहाँ पर located है Gulf of Monarch Marine National Park सुंदरबन National Park इस लोकेटिड in which state of इंडिया basic question रहता है सबको पता होगा हमारा आंसर हो जाएगा वेस्ट बेंगाल तो वेस्ट बेंगाल का काफी जादा फेमस एक नेशनल पार्ग रहेगा सुन्दरबन नेशनल पार्ग ये भी बेसिक कोश्चन रहता है अब सबको पता होगा हमारा आंसर हो जाएगा राजिस्थान जो इस्टेट है वहाँ काफी फेमस नेशनल पार्ग रहेगा रन्थमबोर नेशनल पार्ग औरंग नेशनल पार्ग इस लोकेटेड इन विच स्टेट अफ इंडिया पीछे एक्जाम में ये कोश्चन काफी बार पूछा गया था तो हमारा आंसर हो जाएगा असाम तो असाम जो इस्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है औरंग नेशनल पार्ग वंस्टा नेशनल पार्ग इस लोकेटेड इन विच स्टेट अफ इंडिया तो वंस्टा नेशनल पार्ग कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात गुजरात स्टेट में लोकेटेड है वंस्टा नेशनल पार्ग बंदवगर नेशनल पार्क is located in which state of India तो बंदवगर जो है एक जगे भी रहती है तो यह कहाँ पर लोकेटेड होगा तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रतेश मध्य प्रतेश स्टेट में ही जगे है बंदवगर वहीं पर लोकेटेड है बंदवगर नेशनल पार्क केबुल लमजाव नेशनल पार्क is located in which state of India सबसे जादा जो कोशन आपसे नेशनल पार्क से रिलेटेड पूछा जाता है वो कौन सा कोशन रहेगा तो वो रहेगा केबुल लमजाव नेशनल पार्क ये काफी बार एक्जाम में पूछा जाता है कि ये कहाँ पे located है तो हमारा answer हो जाएगा मनीपूर मनीपूर जो इस्टेट है वहाँ पे located है केबुल लमजाव नेशनल पार्क अब ये जो कोशन रहता है ये important इसलिए रहता है क्योंकि एक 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 एकलोता floating national पार्क है तो ये इसलिए सबसे जादा एक्जाम में पूछा जाता है एकलोता floating national पार्क कौन सा है तो आपसे ये भी पूछा जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा केबुल लमजाव नेशनल पार्क और जो लॉक तक लेख है उसके अराउंड ये situated है बालपकरम नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया बालपकरम नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा मेचाल जी मेचाले स्टेट में है बालपकरम नेशनल पार्क Mount Harriet नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया Mount Harriet नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलेंड तो अंडमान एंड निकोबार आइलेंड जो की एक इंडिया की union territory है वहाँ पे located है Mount Harriet National Park यह आपको ध्यान रखना है की अंडमान एंड निकोबार आइलेंड जो है रहेगा बिहार आप सबको पता है यह वालमी की जो थे बिहार से related होता है वालमी की institute भी रहेगा बिहार में तो वालमी की नेशनल पार्क रहेगा बिहार स्टेट से related Kangar Valley National Park is located in which state of India तो Kangar Valley National Park या फिर इसको Kangar Ghaati National Park भी बोला जाता है तो ये कहाँ पर located है तो हमारा answer हो जाएगा 36 गड़, 36 गड़ जो state है वहाँ पर रहेगा Kangar Ghatty National Park या फिर Kangar Valley National Park काले सर नेशनल पार्क अ लोकेटेड in which state of India, तो काले सर नेशनल पार्क कहाँ पर है तो हमारा answer हो जाएगा हरियाना हरियाना जो इस्टेट है यहाँ पे लोकेटेड है काले सर नेशनल पार्क अगला कुश्षन देखते है हमारा खीर गंगा नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया तो खीर गंगा जो है एक काफी जादा फेमस जगे रहती है तो खीर गंगा नेशनल पार्क जो है यह कहाँ पे located है तो हमारा answer हो जाएगा हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश जो state है वहाँ पे located है खीर गंगा जो जगे है यह भी एक हिमाचल प्रदेश की रहेगी अब खीर गंगा से related ही एक दूद सागर फॉल रहता है दूद साग तो हमारा आंसर हो जाएगा जहारखंड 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 इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो हमारा आंसर हो जाएगा उडिसा, उडिसा स्टेट में है सिमलीपल नेशनल पार्क कंचन जंगा नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्किम, सिक्किम की स्टेट जो है वहाँ पे लोकेटिड है कंचन जंगा नेशनल पार्क रानी जहासी मरीन नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया तो हमारा आंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलेंड अंडमान एंड निकोबार आइलेंड पे लोकेटिड है रानी जहासी मरीन नेशनल पार्क दुदवा नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया important question रहता है हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश तो उत्तर प्रदेश जो इस्टेट है इंडिया की सबसे जादा populated state है और सबसे जादा लोग जो है वो उत्तर प्रदेश इस्टेट में रहते हैं और यहाँ पे जो है सिर्फ एक ही नेशनल पार्क रहेगा उत्तर प्रदेश का जोकी रहेगा दुद्वा नेशनल पार्क अंसी नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया तो हमारा आंसर हो जाएगा करनाट का करनाट का जो इस्टेट है वहीं पे located है अंसी नेशनल पार्क कोलाडियो नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया तो ये भी काफी जादा पूछे जानावाला एक्जाम में कोशन रहेगा कि कोलाडियो नेशनल पार्क कहां पे located है तो हमारा आंसर हो जाएगा राजिस्थान राजिस्थान स्टेट में है कोलाडियो नेशनल पार्क अब हम लोग आपसे कोशन पूछते हैं कि कोलाडियो नेशनल पार्क जो है इसको और किस नाम से जाना जाता है तो ये जो कोशन रहेगा ये आपको जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि कोलाडियो नेशनल पार्क का दूसरा नाम क्या है अगला कोशन देख पताईए गिर से हो जाता है गुजराथ, गुजराथ स्टेट में लोकेटेड है गिर नेशनल पार्क, पन्ना नेशनल पार्क are located in which state of इंडिया, पन्ना नेशनल पार्क कहां पे लोकेटेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा मद्य प्रदेश, मद्य प्रदेश जो है पन्ना के ल लोकेटिड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया? तो हमारा आंसर हो जाएगा अंदमान एंड निकोबार आइलेंड अंदमान एंड निकोबार आइलेंड जो की एक यूनियन टरेटरी है यहाँ पे लोकेटिड है महात्मा गांदी मरी नेशनल पार्क जिसको की वंदूर नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है पिन वैली नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट आफ इंडिया पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश स्टेट में रहेगा पिन वैली नेशनल पार्क पेरियर नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ओफ इंडिया पेरियर नेशनल पार्क कहाँ पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा कैरला कैरला स्टेट में लोकेटेड है पेरियर नेशनल पार्क मानस नेशनल पार्क is located in which state of India मानस नेशनल पार्क कहाँ पर है तो हमारा आंसर हो जाएगा असाम तो असाम जो स्टेट है यहीं पर located है मानस नेशनल पार्क ब्लैक बग नेशनल पार्क is located in which state of India तो ये भी आपको जरूर पता होगा Black Buck National Park कहाँ पहाँ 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 पहा जोकी सबसे जादा रहेंगे दूसरे नंबर पर सबसे जादा है अंडबान निकोबार आइलेंड पर जोकी रहेंगे 9 तो आपको ध्यान रखना है मद्यप्रदेश में सबसे जादा नेशनल पार्क है 11 नेशनल पार्क silent valley national park is located in which state of india silent valley national park कहाँ पर है तो हमारा आंसर हो जाएगा केरिला तो केरिला जो इस टेट है वहाँ पर लोकेटेड है silent valley national park काना नेशनल पार्क is located in which state of india तो आपको पता होगा मद्यप्रदेश स्टेट में ही located है काना नेशनल पार्क भी अब यह जो है हम national park से related सारे question इस वीडियो में discuss कर रहे हैं 104 के 104 national park हमने इस वीडियो में लिये हैं इसी तरीके से अगर आपको किसी और topic की वीडियो चाहिए हो तो नीचे आप देख सकते हैं all static g के topic के नाम से एक playlist मिलेगी इसमें 150 से जादा topic आपको cover कराए गए हैं तो playlist का जो link रहेगा वो आपको description में मिल जाएगा आप description में जाके इस playlist को देख सकते हैं जिसमें आपको सारे question मिल जाएंगे सारे topic जो होते हैं उनके उपर separate video मिल जाएगी बिल्कुल detail में अगला question देखते हैं Great Himalayan National Park is located in which state of India तो हमारा answer हो जाएगा हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश state में ही located है Great Himalayan National Park Satpura National Park is located in which state of India सत्पुरा National Park कहां पे है तो हमारा answer हो जाएगा मद्यप्रदेश तो मद्यप्रदेश state में ही located है Satpura National Park भी पापी कोंडा नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा आंदर प्रदेश आंदर प्रदेश जो इस्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है पापी कोंडा नेशनल पार्क मावलिंग नेशनल पार्क is located in which state of India मावलिंग नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुनाचल प्रदेश जो इस्टेट है जो हमारी इस्टन मुस्ट इस्टेट है वहां पे लोकेटेड है मावलिंग नेशनल पार्क तो श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट आफ इंडिया तो श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क जो है ये कहां पे लोकेटेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा आंदरप्रदेश आंदर प्रदेश स्टेट में ही लोकेटेड है श्री वेंकटेशवरा नेशनल पार्क नामदफ़ा नेशनल पार्क लोकेटेड इन विच स्टेट तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुनाचल प्रदेश अरुनाचल प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है नामदफा नेशनल पार्क देहिंग पतनाइक नेशनल पार्क is located in which state of India आंसर हो जाएगा असाम असाम जो स्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है देहिंग पतकाई नेशनल पार्क अगला गोशन देखते हैं हमारा गुरु घसी दास नेशनल पार्क is located in which state of India जिसको की संजय नेशनल पार्क भी बोला जाता है तो दोस्तों संजय नेशनल पार्क के नाम से दो नेशनल पार्क से हैं और एक तीसरा नेशनल पार्क रहेगा संजय गांथी नेशनल पार्क से रिलेटेड़ तो इसमें जो ये रहेगा ये होता है गुरु घसी दास से रिलेड़ गुरु घसी दास नेशनल पार्क जो है ये कहाँ पे है तो हमारा answer हो जाएगा 36 गर, 36 गर इस्टेट में located है गुरु घसी दास नेशनल पार्क जिसको की संजय गांधी जिसको की संजय नेशनल पार्क भी बोला जाता है बाकी इसके अलावा और जो संजय नेशनल पार्क रहेंगे वो हम अगले दो questions में discuss करेंगे तो अगला question देखते है हमारा तो अगला question है Sanjay National Park अगर आपको सिर्फ Sanjay National Park मिल जाए तो ये कहां पे located है तो हमारा answer हो जाएगा मद्यप्रदेश मद्यप्रदेश state में located है Sanjay National Park अगर आपको options में मद्यप्रदेश नहीं दिया गया आपको option मिला है 36 गड़ तो 36 गड़ आपका correct answer हो जाए अगर आपको option में मद्यप्रदेश मिला है तो आपका correct answer होगा मद्यप्रदेश इन दोनों options में से आपको सिर्फ एक ही option आपको exam में मिलेगा अगला question देखते है Sanjay Gandhi National Park तो पीछे जो नेशनल पाग थे वो ते Sanjay National Park ये रहेगा Sanjay Gandhi National Park is located in which state of India इसको जो है Bori Valley के नाम से भी जाना जाता है तो Bori Valley जो जगह है ये कहां पे located है तो आपको पता होगा कि महरास्ट की एक जगह रहेगी Bori Valley तो यहां पे located है Sanjay Gandhi National Park तो अगर Sanjay Gandhi आए आपके exam में तो वो महरास्ट इस्टेट में रहेगा बाकी Sanjay अगर पूछा जाए तो वो रहेगा मध्यप्रदेश में और अगर मध्यप्रदेश option में नहीं है तो 36 अगला question देखते है Gulf of कुछ National Park is located in which state of India तो Gulf of कुछ National Park कहां पे located है इसका हम आपको बता देते हैं जो नेशनल पार्क रहेगा ये जो है कुछ पार्ट जो होता है इसका ये पाकिस्तान में भी आता है तो इससे आप अनुमाल लगा सकते है कि कौन सी स्टेट रहेगी तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात गुजरात जो स्टेट है वहाँ पे located है सबको पता होगा आंसर हो जाएगा असाम असाम स्टेट में लोकेटेड है काजिरंगा नेशनल पार्क अब दोस्तो यहाँ पे भी एक कोशन में कन्फियूजन हो जाता है कि सलीम अली से रिलेटेड पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर तो जम्मू कश्मीर में located है सलीम अली नेशनल पार्क अब यहाँ पे confusion क्या हो जाता है तो दोस्तो आपको option में गोवा भी मिलता है तो सलीम अली नेशनल पार्क जो है यह located है जम्मू कश्मीर में लेकिन अगर आपसे एक्जाम में पूछा जाएगी सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है तो बर्ड सेंचुरी जो है वो लोकेटेड है गोवा स्टेट में तो इन दोनों को आप अलग-अलग कोशन रहेंगे आप इन दोनों को ध्यान रखें कि नेशनल पार्ग जो है सली सली तो हमारा आंसर हो जाएगा हरी आन एक हमने पीछे डिसकस कराता हुए का कि अंद्रकिला नेशनल पर्ग में हमारा आनसर हो जाएगा हमारा पर हमारा हमारा हमार्प्र App Heimachal प्रदेश हिमाचल प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है इंदरकिला नेशनल पार्क दचिगम नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन वेच स्टेट उव इंडिया तो हमारा आंसर हो जाएग जम्मु कश्मीर जो एक यून्यन territory है current time में यहीं पे located है डचीगम National Park पी बनर घटा National Park is located in which state of India तो बनर घटा National Park कहाँ पे located है तो हमारा answer हो जाएगा करनाटका करनाटका जो state है यहाँ पे located है बनर घटा National Park अगर दोस्तो हमारा जो question है अगर कोई question हमारा गलत होता है तो उससे related जो correction होगा वो को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा हम पिन कर देंगे तो आपको अगर लगता है कि कोई कोशन गलत है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में एक बार चेक करें हमारे दुआरा पिन कर रहा हुँ आपको कमेंट मिल जाएगा जिसमें आपको करेक्शन प्रोवाइड कराए गई पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो सिंबल बरा नेशनल पार्क कहां पे लोकेटेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश स्टेट में है सिंबल बरा नेशनल पार्क किस्तवर नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच State of India तो किस्टवर National Park कहाँ पे है तो हमारा answer हो जाएगा जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर में ही located है किस्टवर National Park और आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि हैमिस National Park जो है हैमिस National Park जो है ये located है आपका लगदा की woman में located है Hemis National Park अगला question देखते हैं दंदेली National Park is located in which state of India तो हमारा answer हो जाएगा करनाट का करनाट का state में located है दंदेली National Park पंबादुम 16 मतिकेतन 16 अनामुदी 16 नेशनल पार्क are located in which state of India तो ये तीनों जो नेशनल पार्क है ये कौन सी स्टेट में है तो हमारा answer हो जाएगा कैरला कैरला जो स्टेट है वहाँ पे located है ये तीनों नेशनल पार्क पेंच नेशनल पार्क is located in which state of India तो पेंच नेशनल पार्क भी जो है ये दो states रहेंगी इंडिया की जिसके border पे ये पाया जाता है तो कुछ पार्ट जो है एक स्टेट में आता है कुछ पार्ट एक स्टेट में आता है तो पेंच नेशनल पार्क जो है इसमें जो इंडिया दर्शनी नेशनल पार्क आज है, येवाला National Park कौन से स्टेट में है, तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्याप्रदेश, तो मध्याप्रदेश जो स्टेट है, वहाँ पे लोकेटड है पेंच नेशनल पार्क जिसका पार्ट रहेगा इंडर पिढिया दरसनी नेशनल पार्क अब जो दूसरा पार्ट रहेगा पेंच नेशनल पार्क का वो कहां पे आता है तो वो हम अगले कोश्चन में देखेंगे तो ये रहेगा पेंच नेशनल पार्क का गया गया है एक्जाम में तो महराष्ट या फिर मद्यप्रदेश स्टेट में से आपको कोई एक ही स्टेट आपके एक्जाम में दी जाएगी क्यूनो नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा मद्देप्रदेश मद्देप्रदेश स्टेट में ही located है क्यूनो नेशनल पार्क दिबरू सिखोवा नेशनल पार्क is located in which state of India हमारा आंसर हो जाएगा असाम असाम स्टेट में लोकेटेड है दिबरू सिकोवा नेशनल पार्क गूगामन नेशनल पार्क लोकेटेड इन विच स्टेट आफ इंडिया हमारा आंसर हो जाएगा महारास्ट महारास्ट जो स्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है गूगामन नेशनल पार्क भगवान महावीर नेशनल पार्क जिसको की मोलम नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है तो एक तो होता है मोलम नेशनल पार्क एक होता है मोलिंग नेशनल पार्क जो की हमने पीछे डिसकस करा था तो अगर आपसे मौलम पूछा जाता है तो आपका आंसर हो जाएगा Goa State, Goa जो State है वहाँ पे located है मौलम नेशनल पार्क जिसको की भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है और ये जो है एक ही नेशनल पार्क रहता है Goa State में शिरोही नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा Manyapur Manyapur जो State है यहाँ पे भी दो नेशनल पार्क होते है Key Bloom alum Jau नेशनल पार्क और दूसर नेशनल पार्क रहेगा शिरोही नेशनल पार्क One methods National पार्क Oneiors National Park कहाँ पे located है तो हमारा आंसर हो जाएगा मद्यप्रदेश तो मद्यप्रदेश स्टेट में ही है वन विहार नेशनल पार्क नविगाउ नेशनल पार्क नविगाउ नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा महारास्ट तो महारास्ट जो इस्टेट है वहीं पे लोकेटएड है नवे गाउ नेशनल पार्क भी नवे गाउ जो है ये भी एक जगे रहेगी महारास्ट स्टेट में नोकरक नेशनल पार्क, नोकरक नेशनल पार्क कहाँ पर है तो हमारा आंसर हो जाएगा मेगाले, मेगाले स्टेट में है नोकरक नेशनल पार्क मौलिन नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा मिजुराम मिजुराम जो स्टेट है वहाँ पे located है मौलिन नेशनल पार्क तदोबा नेशनल पार्क is located in which state of India तदोबा नेशनल पार्क कहाँ पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा महारास्ट तो महरास्ट स्टेट में ही लोकेटेड है तदोबा नेशनल पार्क जो की महरास्ट स्टेट का सबसे पुराना नेशनल पार्क माना जाता है मंदला प्लांट फॉसिल नेशनल पार्क आ लोकेटेड इन विच स्टेट ओफ इंडिया तो मंदला प्लांट फोसिल नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश ही स्टेट में लोकेटेड है मंदला प्लांट फोसिल नेशनल पार्क पाउनिपूरी बिलू माउंटेन नेशनल पार्क इंतकी या फिर तंग की national park is located in which state of India, तो इंग तकी या फिर नतंग की जो है ये कौन सी state का एक national park है तो हमारा answer हो जाएगा नागलेंड, तो नागलेंड इस्टेट का भी यही एक इकलोता national park रहेगा बितरकनी का नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा उडिसा उडिसा इस्टेट का एक नेशनल पार्क है बितरकनी का नेशनल पार्क डेजर्ट नेशनल पार्क is located in which state of India तो आप सबको पताईए इंडिया में डेजर्ट कहां पे है कौनसी स्टेट में है तो हमारा आंसर हो जाएगा राजिस्तान राजिस्तान जो स्टेट है वहां पे रहेगा डेजर्ट डेजर्ट नेशनल पार्क मुदुमलाई नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट अफ इंडिया तो मुदुमलाई नेशनल पार्क जो है ये कहां पे लोकेटेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडू तमिलनाडू स्टेट में रहेगा मुदुमलाई नेशनल पार्क भी कसू ब्रह्मानंद रेड़ी नेशनल पार्क is located in which state of India तो कसू ब्रह्मानंद रेड़ी नेशनल पार्क कहां पे लोकेटड है अगर किसी व्यक्ति के नाम पे कोई नेशनल पार्क रखा गया है तो वो काफी जादा important हो जाता है आपके exams के लिए तो वो आपको जरूर ध्यान लखना है तो हमारा answer हो जाएगा तेलंगना तो तेलंगना जो state है वहाँ पे located है कसू ब्रह्मानंद रेड़ी नेशनल पार्क मुकंदर हिल्स जिसको की दर्रा नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है ये कहाँ पे located है तो हमारा answer हो जाएगा राजिस्तान राजिस्तान जो state है यहाँ पे located है मुकंदर हिल नेशनल पार्क या फिर दर्रा नेशनल पार्क गुंडी नेशनल पार्क is located in which state of India तो गुंडी नेशनल पार्क कहां पे है तो हमारा आंसर रहेगा तमिलनाडू तमिलनाडू इस टेट में ही रहेगा गुंडी नेशनल पार्क महावीर हरीना वनस्थली नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगना, तेलंगना जो स्टेट है वहीं पे लोकेटेड है महावीर हरीना वसंतली नेशनल पार्क, मुकूर्ती नेशनल पार्क is located in which state of इंडिया, तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडू, तमिलनाडू स्टेट में है मुकूर्ती नेशनल पा गंगोत्री नेशनल पार्क इस लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया तो गंगोत्री ग्लेशियर से ही आपको पदा सेल जाएगा कि कहां पर है गंगोत्री ग्लेशियर तो आपका आंसर हो जाएगा उत्राखंड उत्राखंड में रहेगा गंगोत्री नेशनल पार्क पार्क इस लोकेटें इन विच स्टेकल औफ इंडिया तौ उमारा अंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकुपार अंडमान एंड निकुपार आइलेंड में लोकेटेड है सैडल पीक नेशनल पार्क सिंगा लीला नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा West Bengal West Bengal state में ही रहेगा सिंगा लीला नेशनल पार्क गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क is located in which state of India तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्राखंड उत्राखंड स्टेट में हैं गोविंद पशू नेशनल पार्क नयोरा वेली नेशनल पार्क कहाँ पे है तो हमारा आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में रहेगा नयोरा वेली नेशनल पार्क Jim Corbett नेशनल पार्क which is India's first National Park established in 1936 located in Utrakhand was previously known as तो Jim Corbett National Park जो है इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है जो की established हुआ था 1936 में इसको पहले किस नाम से जाना जाता था तो हमारा answer हो जाएगा हैले नेशनल पार्क तो Jim Corbett National Park को पहले हैले नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था और ये इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है 1936 में established हुआ था और Utrakhand State में ये located है तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर नहीं रहेगा यहाँ पे रहेगा लगदाक जम्मू कश्मीर और लगदाक अब अलग-अलग हो गए है तो लगदाक यहाँ पे आएगा आपका option तो इंडिया का जो सबसे बड़ा नेशनल पार्क है वो कहाँ पे located है वो located है लगदाक में जो कि एक union territory है तो वो कौनसा नेशनल पार्क है तो हमारा answer हो जाएगा हैमिस नेशनल पार्क तो हैमिस नेशनल पार्क जो है जो की located है लगदाक में यह इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है विच इस दी smallest नेशनल पार्क अफ इंडिया located in Undaman and Nicobar Island तो अंडमान निकोबार आइलेंड में इंडिया का सबसे छोटा नेशनल पार्क है उसका क्या नाम है तो हमारा आंसर हो जाएगा South Button National Park जो है ये एक नेशनल पार्क है और ये located है अंडमान एंड निकोबार आइलेंड में अब इस question में ही तीन question हो जाएंगे अंडमान एंड निकोबार आइलेंड से related जो की रहेंगे North Button Island नेशनल पार्क भी है अंडमान निकोबार आइलेंड में इंडिया की कौन सी स्टेट या फिर Union territory में हैं तो हमारा आंसर हो जाएगा मद्य प्रदेश मद्य प्रदेश में टोटल 11 नेशनल पार्क हैं जो की सबसे जाधा नेशनल पार्क हैं इंडिया के और दूसरे नंबर पे सबसे जाधा नेशनल पार्क के कितने नेशनल पार्क हैं तो हमारा आंसर हो जाएका 104, एक जो चार नेशनल पार्क हैं करन्ट वार्ण टाइम में इंडिया के अंदर What is the total number of tiger reserve located in इंडिया तिल 2021 तो अभी करन्ट ताइम में total इंडिया के अंदर कितने हैं तो हमारा answer हो हैगा 51 और यह question एक्जामस में काफी बार पूछा भी जाता है और अगर आपको option में 51 नहीं मिलता है तो आपका 50 भी correct answer हो सकता है तो आप देख सकते हैं option जो रहेगा आपका 51 के around वो आपका correct होगा अगर 51 आपको option में नहीं मिला है और अगर 51 option में हैं तो 51 ही What is the total number of biosphere reserves located in India? तो total कितने biosphere reserves है current time में इंडिया में तो हमारा answer हो जाएगा 18 18 total biosphere reserves है current time में इंडिया के अंदर तो दोस्तो ये था हमारी वीडियो का आखरी question अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को like करें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो में हमने सारे नेशनल पार्क डिसकस करें हैं इंडिया के अंदर जितने भी नेशनल पार्क से हैं सारे आपको इस वीडियो के अंदर cover करा दिये गए हैं तो National Park से related कोई भी question आपको इस वीडियो से बाहर नहीं मिलेगा तो आप channel को जरूर subscribe कर लें इसी तरीके से हम आपको detailed videos आपको provide कराते हैं हमारे channel पे इसके अलावा जो 2000 questions की e-book है उस पे 67% off मिल रहा है 99 rupees में आपको मिल रही है आप उसको जरूर buy करें उससे आपको 100% आपके exam में मदद मिलेगी उसके अलावा अमारी current affair की भी एक e-book रहेगी 2021 की जनवरी से लेके जून 2021 तक के सारे current affair के question उसमें discuss करे गए है 600 plus questions उसमें रहेंगे जो कि आपके लिए select करके बिल्कूल detail में provide कराए गए है तो आप उसकी भी e-book रहेगी वो आपको 29 rupees में मिल रही है आप उसको भी buy कर सकते हैं उसका link भी आपको description में मिल जाएगा धन्यवाद दोस्तो